नमस्कार आप देख रहे हैं देश का नमबर वन न्यूस चैनल न्यूस जेटी इन इंडिया और मैं हूँ आपके साथ अंकेता दुबे। धेर लिया है और सर्च आपरेशन चलाया जा रहा है। वधान सभा चुनाओ का शंकनाद किया। सिरमाओर में हाठी आभार रैली में अमिर्शा ने बीजेपी की चुनाओी कैमपेइन को शुरू किया। अमिर्शा ने ये कहा कि ये बीर भूमी है। पहला परमवीर चक्रह माचल के मेजर सोमनाच शर्मा को मिला है। वहीं अमिर्शा ने कॉंग्रस पर भी जमकरने शाना साथा। उतरप्रदेश के बारा बंकी में बहने वाली सर्यू नदी खत्रे के निशान से उपर बह रही है। गाउं से लेकर शहर अब बाढ़ की चपेट में आ गए है। कई कॉलोनीज में बाढ़ का पानी गुज गया है। निशले इलाकों में रहने वाले लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। एक और जहां लोगों ने पलाइम शुदू कर दिया है तो वहीं प्रशासन हर संभव मदद की कोशिश कर रहा है। मैं उत्रप्रदेश की गुंडा में भारी बालिश कहर बर पाने लगी है। पशले कुछ दिनों से हुई बालिश की वज़े से सर्यू और घागरा नदी में उपाना आ गया है। जिससे हजारों लोग प्रभावित हुए हैं। वही कई गाओं पूरी तरह से बार की चपेट में आ गये। रास्ते में पानी भर जाने की वज़े से लोगों को मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। इसके साथ ही किसान धान की फसल बरबाद हुनी की वज़े से बहत परेशान है। वही माराश के पंधरपुर में भारी बारिश की वज़े से नदी और नालों में उफान आ गया है। इसी सेलाप के बीच लोग रास्ता पार करने को मजबूर है। एक मोटर साइकल सवार अपने दो बच्चों के साथ सड़क पार कर रहा था। तब ही पानी की 23 धाल आ गई और वो उसमें बहने लगा। गनी मत ये रही कि आसपास लोग मौजूब थे जिन्होंने अपनी जान की परवाह न करते हुए इसी तरह मोटर साइकल सवार और बच्चे की जान बचा लिए। यूपी के फिरोजाबाद में एक महिला ने आटो रिक्षा चालक के पिटाई कर दी विडियो सामने आया है जिसमें महिला पीड के बीच एक के बाद एक आटो रिक्षा चालक को थपड मारती दिखाई दे रही है। महिला ने आरूप लगाया कि आटो रिक्षा चालेक उसे लगा तार्पून पर परिशान कर रहा था जिससे गुस्से में आकर महिला ने उसे थक पड़ जड़ दिया यूपिके फिरोजाबाद से गुंडा गर्दी का एक वीडियो वारल हो रहा है जिसमें कुछ लोग एक लड़के को बांथ कर बेल से पीड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं बताया ये ज़ा रहा है कि कुछ लोगों ने पहले लड़के को उसके खर से उठाया और फिर 20 चड़क पर फीचना शुरू कर दिया इस दौरान लोगों की भीड़ कट़्ी हो गई वहीं वीडियो सामने आने के बाद भी किसी आरोपी की गिरफतारी नहीं हो पाई है यूपिके मुरादाबाद में मुढभेड के दौरान पुलिस खानन माफिया जफर को गिरफतार कर चुकी है खानन माफिया जफर पर 1 लाख रुपय का इनाम रखा गया था कुछ दिन पहले ही उत्तराखंट के काशिपूर में जफर को जिरफतार करने के लिए पुलिस गई थी और इस दौरान पुलिस की टीम पर हमला भी किया गया था जहां एक महिला की गोली लगने से मौद भी हो गई थी और कुछ पुलिस करनी भी खायल हो थे समले में वहें यूपी के काशगंच में मामुली विवात पर दो सम्बुदाओं के बीच विवात खड़ा हो गया दोनों पाक्षाम में सामने आ गया और जम कर मार बीच हुई इस औरान सबजी मंदी की दुकानों में भी तोड़ फोड की गई जिसके बाद बाजार बन कर दिया गया और मौके पर भारी पुलिस फोच की तैनाती भी की गई दलाल पुलिस ने कारवाई करते हुए चार नामजद और करीब आठ अध्यात लोंगे खिलाफ मामला दर्श कर लिया है और मामले की जांच दिसकर दी मद्यपदेश के धार के मश्रूर रुपेश हत्याकान मामले में प्रशासम ने बड़ी कारवाई की है और आरोपियों के अवैद अतिकर्मन पर बुल्डोजर चला दिया गया पुलिस ने हत्याकान मामले में कारवाई करते हुए आरोपियों की करोड़ो रुपे की संपत्ति को ध्वस्ट कर दिया दरसल धार के पीथमपुर में तीन दिन पहले रुपेश बिरला का पाहरण कर उसका शव दफनानी का मामला सामने आया था इसके बाद बुलिस ने च्छे आरोपियों को गिरफतार किया था मद्रप्रदेश के रतलाम ने महिलाओं का अनुखा प्रदार्शन देखने को मिला जहां महिलाओं ने आतिकर्मन की कारेवाई के खिलाफ जमीन पर लेट कर दिरोध प्रदार्शन किया प्रशासन घरों को तोडने के लिए पहुचा था जिससे नाराज महिलाओं ने मानु श्रंकला बनाकर कर्मशायों को रास्ता रूप दिया और सड़क पर बैठ गई इस बीच कुछ महिलाओं ने जमीन पर लेटकर भी प्रदर्शन किया महिलाओं को आरोप है कि उनका परिभार कई सालों से यहीं रह रहा है बारणसी के बीच्चियों में फीस बढ़ने के खिलाफ कई छात्रों ने प्रदर्शन किया इसके साथ ही मांगे नहीं माने जाने पर छात्रों ने बड़े आंदोलन की भी चेतादनी दे दी है वहीं प्रदर्प्शन को देखते हुए ब्यच्छी उ सुरक्षा कर्मियों ने केंद्री कार्याले का गेट बन कर दिया चात्र जब पहुँचे तो केंद्री कार्याले में कुलपती से मिलने की मांग करने लगे वहीं छात्रों की सुरक्षा कर्मियों से धक्ता मुक्ती भी जम कर गी। दिखाई देने लगा है दीपावली तक सभी नाओ सियंजी युक्त नहीं हुए तो उनका लाइसेंस रद कर दिया जाएगा। ने बताया कि CT1 नाम के इस रबाव के गर्चिरॉली के वड़सा वन शेत्र में गूबने की सूचना मिली थी। तब ही रेस्क्यू टीम जाल बचा कर और वहाँ पर पहुंची और इस बाख को पकड़ लिया। अमारका गिराजपती जो बाइजन ने पाकिस्तान को दुनिया के सबसे खतरनाक देशों में से एक करार दे दिया है जिसके पास परमारू हथ्यार मौजूद है। इरान में हिजाब के खिलाफ प्रदर्शन की जाच चिली तक पहुच गई है। करीब 110 लोग काम कर रहे थे। नमाके के तुरल्ट बाद रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया गया। लोगों को बचाने का काम पूरी राच चलता रहा। जानकारी के मताबिक 50 वोकर्ड सौ मीटर नीचे फसे हुए थे। तो पांच लोगों को 350 मीटर की गहराई से रेस्क्यू किया गया। किया बाह।